खुद को इतना कमजोर मत होने दो कि तुम्हें किसी के एहसान की जरूरत हो दर्द, गम, डर जो भी है बस तेरे अंदर है खुद के बनाए पिज़र से निकल कर देख तु भी एक सिकंदर है जिन्दगी में तु कितनी बार हारा ये कोई माइने ने रखता क्योंकि तु जीतने के लिए पैदा हुआ है जिन्दगी की कठिनाईयों से भाग जाना आसान होता है डरने वालों को नहीं मिलता कुछ जिन्दगी में लडने वालों के कदमों में जहान होता है जीत और हार तेरी सोच पर निर्भर करती है मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी मैदान में हारा हुआ इनसान फिर से जीत सकता है लेकिन मन से हारा हुआ इनसान कभी नहीं जीत सकता पानी में गिरने से किसी की मृत्यू नहीं होती मृत्यू तभी होती है जब तैरना नहीं आता परिस्थितिया कभी समस्या नहीं बनती समस्या तभी बनती है जब उनसे निपटना नहीं आता जिंदगी में तपिश कितनी भी हो कभी हताश मत होना क्योंकि धूप कितनी भी तेज हो समंदर कभी सुखा नहीं करते इनसान असफल तब नहीं होता जब वो हाल जाता है असफल तब होता है जब वो ये सोच ले कि अब वो जीत नहीं सकता शुरुवात करने के लिए महान होने की जरूरत नहीं है लेकिन महान होने के लिए शुरुवात की जरूरत है बारिश की बुंदे भले ही चोटी हूँ लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है वैसे ही हमारे चोटे प्रयास भी जिन्दिगी में बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं संगर्ष इनसान को मजबूत बनाता है फिर चाहे वो कितना भी कमजोर क्यों ना हो कुछ अलग करना है तो भीड से हटकर चलो भीड साहस तो देती है पर पहचान छीन लेती है वहां तूफान भी हार जाते हैं जहां कर्ष्टियां जिद पे होती हैं ओठ जाग बढ़ और तब तक मतरुक जब तक के लक्ष न प्राप्थ हो जाए तकदीर बदल जाती है जब इरादे मजबूत हो वरना जिन्दगी बीच जाती है किसमत को दोश देने में आप तब तक हार नहीं सकते जब तक आप कोशिश करना नहीं छोड़ देते मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे खुद को सफल देखना चाहते हो तो आज से खुद को सफल मानना शुरू कर दो क्योंकि सफलता की छाप पहले हमारे दिमाग बनती है बाद में सच्चाई बन के सामने आती है जब भी जिदिगी आपको पटक दे या पीछड हकेल दे तो समझ जाना एक बड़ी छलांग लगाने का वक्त आ गया है जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही लोग अकसर मन्जिल पर पहुंसते हैं अगर जिन्दगी में कुछ पाना है तो अपने तरीके बदलो इरादे नहीं अगर आप उस इनसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी जिन्दगी बदल देगा तो आप आईने में देखिए क्योंकि आपके अलावा इस दुनिया का कोई भी इनसान आपकी जिन्दगी नहीं बतल सकता